दोसो नमस्कार मैं हूँ डोक्टर प्रभात कोतम और आप देख रहे हैं सर्फमितर अकास जादव यूट्यूपेसंग चैनल मैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोसो मैं एक होमीोपेथिक कंसल्टन्ट हूँ यानि एक होमीजोपेक डॉक्टर हूँ और मैं आज आपसे बात करने वाला हूँ नाजा हमियोपेतिक मेडिसिन के बारे में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि नाजा हमियोपेतिक मेडिसिन आपको किस डोज में, किस पोटेंसी में और किस किस डूरेशन में यूज करनी है। दोसो नाजा हमियोपेतिक मेडिसिन के उपर यूट्यूब पे और फेस्वूप पे बहुत सारी भरांतिया फैली हुई हैं आज मैं इन सब के उपर से परदा उठाने वाला हूँ और आपको हर चीज एक्स्प्लेइन करूँगा इसके बारे में बताऊँगा लेकिन उससे पहले आपसे छोटी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने सरफ मितर आकास यादव यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोसो इसके जानसे में अगला सिंटम है इर्रेगुलर पल्स मतलब आपकी हाटविट एड्रेगुलर रहती है या पल्स एर्रेगुलर रहती है बहुत त dónde बहुत ती ही से अवह ले अवह बहुत आइग्बट हो जाएगी आपको आराम हो Pfizer भीमारी जल्से खतम हो अगला symptom है अन्जाइना पेन की तरफ कि आपको अगर अन्जाइना का पेन उठता तो आप इसको चार डॉप डिर्यक्टली पर डाल लिजी एकदम से आपको रिलीफ हो जाएगा दोस्तो इसका अगला symptom है कि आपको infectious disease हो गया हार्ट में और infectious disease होने के बाद हार्ट में आपका हार्ट डैमेज हो गया infection की बज़े से तो ऐसे केस में Nasa 200 चार ड्रॉप डिरेक्टली अपने ज़वान पे डाली हफते में एक बार थोड़ा खाली पेटो तब और लेने से 15 मिनट पहले और आदे घंटे बाद तक कुछ भी खाना पीना नहीं है कि आपको left temple reason में pain होता है और साथ में आई के orbit में भी आपको pain हो रहा है और pain आपका radiate करके पीछे occipital की तरफ जा रहा है मतलब साथ में आपको occipital headache भी हो रहा है आपको अपने उपर यह particular symptom देखने के लिए मिल रहा है तो आप Nasa 200 चार डॉप डिरेक्टली अपने जबान पे डालिए और आपको सोने से ज़स्ट पहले ऐसे कुछ अफ़तों तक ले लीजिए तो आपकी जो problem है अगर यह symptom match हो रहा है बीमारी जल से खतम हो जाए या आपको completely आराम हो जाएगा दोस्तों आप बात करते हैं कि YouTube के ओपर और Facebook के ओपर जो Nasa Homeopathic Medicine के बारे में भरांतिया फैली हुई है दोस्तों यह effective थोड़ी बहुत हो सकता हो जाए कि आपका अगर time of duration है कि आपको अगर किसी भी snake ने काट लिया चाहिए वो कोई भी snake है आपको कैसे पता कि वो snake नाजा ही है पहली बात तो आपको पता लगनी पाएगा क्योंकि आप सारी प्रिजातियों से सांपो की परिशित नहीं है सरपमितर आकास जादवजी सब सांपो के बारे में जानते हैं वो ही आपको particular पूरा अच्छे से बता पाएंगे कि first aid क्या लेना है और फिर कैसे क्या करना है दोस्तो आपको अगर कोई भी सांप काड़ता तो आप नाजा होमिपितिक medicine के ओपर depend नहीं हो सकते आपको district hospital जाके anti-venom लेना ही होगा उससे पहले first aid क्या करना है उसके आगे की पूरी की पूरी जानकरी आपको सरपमितर आकास जादवजी देंगे दोस्तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ नमस्कार